दोस्तों, आपने ना जाने कितनी बार सुना होगा कि India-China Border में कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति बनी हुई है, LAC में फायरिंग हो रही है, मैकमोहन लाइन के आसपास चाइना अपनी मूवमेंट्स बढ़ा रहा है और न जाने कितनी ऐसी ज्योग्राफिकल लोकेशंस हैं जो चाइना इंडिया Border डिस्प्यूट से जुड़ी हुई हैं। तो आज हम वंस एंड फॉर ऑल इन सभी लोकेशंस को विजुअली इंटरप्रेट करेंगे और समझेंगे। आज हम बात करने वाले हैं सिनो इंडियन Border डिस्प्यूट से related the line of actual control यानी LAC के बारे में। पिछले कुछ सालों में चाइना के बढ़ते एस्पिरेशंस, एम्बिशंस और असर्शन के बारे में हमने पढ़ा और जाना है। इन चाइनीज असर्शंस में बॉर्डर और टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स को लेकर कॉन्फ्लिक्ट भी इन्वॉल्व हैं। चाइना के इन असर्शंस को शायद सबसे ज़्यादा इंडिया ने ही फेस किया है, चाहे वो डोकलाम क्राइसिस हो या फिर गलवान स्टैंड ऑफ। इस कॉन्टेक्स्ट में आज हम समझेंगे सिनो इंडिया Border डिस्प्यूट के भूगोल और इतिहास को और जानेंगे कि वो कौन से मेजर पॉइंट्स हैं जिनको लेकर डिस्प्यूट्स आज भी जिंदा है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श और स्वागत है आपका स्टडी IQ में। दोस्तों, line of actual control currently India और चाइनीज कंट्रोल टेरिटरीज को डिमार्केट करती हैं और ये एक्चुअल बॉर्डर से डिफरेंट है। ये लाइन ऑफ कंट्रोल यानी LOC से भी अलग है, जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच एक सीज फायर लाइन है। LAC से अलग जो एक्चुअल बॉर्डर है वो उन टेरिटरीज को डिमार्केट करता है जहां इंडिया या चाइना अपना लेजिटिमेट दावा करते हैं, लेकिन ये हो सकता है कि इन क्लेम टेरिटरीज में कुछ शायद उनके एक्चुअल कंट्रोल में हो और कुछ उनके एक्चुअल कंट्रोल में ना हो। फॉर एग्जाम्पल, अक्साई चिन अभी के लिए चाइना के कंट्रोल में है, लेकिन असल में वो इंडिया का इंटेग्रल पार्ट है जिसे चाइना ने ऑक्यूपाई कर रखा है। इंडिया के बॉर्डर्स में अक्साई चिन इंक्लूडेड है, लेकिन LAC में वो इंक्लूडेड नहीं है। खैर, एक्चुअल बॉर्डर्स क्या हैं उस पर ही मेन डिस्प्यूट है, लेकिन line of actual control भी एक डिस्प्यूटेड लाइन है क्योंकि आज तक इसे म्यूचुअली डिमार्केट नहीं किया गया है। LAC term का ओरिजिन 1959 में ज़ाओ एन लाई के इंडिया के तत्कालीन PM Nehru को लिखे गए लेटर्स में हुआ है। बाद में 1962 सिनो इंडियन वॉर के रेजोल्यूशन के लिए ये एक इनफॉर्मल सीज फायर लाइन बनी और ऑफिशियल रिकॉग्निशन 1993 के बायलेटरल एग्रीमेंट में हुआ, लेकिन कोई डिमार्केशन नहीं हुआ। इंडिया मानता है कि LAC 3488 kilometre long है, लेकिन चाइना इसे सिर्फ एक 2000 किलोमीटर लॉन्ग लाइन मानता है। पहले तो LAC केवल वेस्टर्न सेक्टर की बाउंड्री को मानते थे, लेकिन 1990s में ये पूरे डी फैक्टो डिमार्केशन में यूज होने लगा।
LAC तीन सेक्टर्स में डिवाइडेड है, ईस्टर्न, मिडिल और western. Eastern sector and McMahon line. दोस्तों, मैकमोहन लाइन ब्रिटिश इंडिया और तिब्बतन गवर्नमेंट के बीच 1914 के शिमला एग्रीमेंट के तहत डिमार्केट की गई थी, जिसमें असम, हिमालय और बर्मा इंक्लूडेड है। ये लाइन 890 किलोमीटर्स लॉन्ग है, जो ईस्टर्न भूटान से लेकर बर्मा बॉर्डर के ईसू राजी पास तक है। ये लाइन हिमालयन क्रस्ट के लॉन्ग लोकेटेड है, जिसकी वजह से इसका एग्जैक्ट डिमार्केशन भी डिस्प्यूटेड रहा है। इसके अलावा चाइना मैकमोहन लाइन के लीगैलिटी को ही चैलेंज करता है और क्लेम करता है कि शिमला एग्रीमेंट में चाइना का रिप्रेजेंटेशन नहीं था और तिब्बत के रिप्रेजेंटेटिव्स की कोई अथॉरिटी नहीं है ऐसे बॉर्डर्स को डिसाइड करने की। चाइनीज गवर्नमेंट क्लेम करती है कि तिब्बत हमेशा से चाइना का पार्ट था और इसलिए चाइना ही बॉर्डर एग्रीमेंट में डिसीजन ले सकता है। इसलिए एक्चुअल बाउंड्री डिस्प्यूट में चाइना पूरे अरुणाचल प्रदेश को अपनी टेरिटरी बताता है। लेकिन LAC को लेकर डिस्प्यूट ईस्टर्न सेक्टर में काफ़ी रेयर है, क्योंकि 1959 में ज़ो इनलाई ने अपने लेटर में मैकमोहन लाइन को LAC माना था। मैकमोहन लाइन को इंडिया अपनी इंटरनेशनल बाउंड्री मानता है, जिसे चाइना एक्सेप्ट नहीं करता। खैर, LAC को लेकर डिस्प्यूट्स लॉन्गजू, असाफिला और तवांग वैली को लेकर है। असाफिला इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के हिसाब से यह 100 स्क्वायर किलोमीटर का एक फॉरेस्टेड और माउंटेनियस एरिया है, जो LAC के अलोंग अपर सुबनसिरी डिवीजन में है। 1962 वॉर में ये एक प्राइमरी एरियाज में था जहां चाइनीज अटैक्स हुए। ऑन ग्राउंड असाफिला अभी किसी के कंट्रोल में नहीं है, लेकिन इस एरिया में ट्रूप मूवमेंट्स को लेकर डिस्प्यूट्स होते रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, जून 2003 में एक चाइनीज पेट्रोल ने इंडियन पेट्रोल टीम से आर्म्स छीन लिए थे। अक्टूबर 2014 में इंडियन ट्रूप्स ने यहाँ चाइनीज सोल्जर्स को रोड कंस्ट्रक्ट करने से रोका। 2018 में चाइना ने क्लेम किया कि इंडिया इस रीजन में ट्रांसग्रेशन कर रहा है। लॉन्गजू अगला डिस्प्यूटेड एरिया है लॉन्गजू, जहां 1962 वॉर के बाद से चाइना का कंट्रोल है। ये सारी वैली में मिगितुन से 2.5 किलोमीटर साउथ में है। मिगितुन इंडिया चाइना का हिस्टोरिकल बॉर्डर है। 1959 तक लॉन्गजू में इंडिया का एक बॉर्डर पोस्ट था, लेकिन चाइनीज अटैक के बाद से इंडिया ने इसे रिऑक्यूपाई नहीं किया, बल्कि माजा पर एक बॉर्डर पोस्ट बनाया जो लॉन्गजू से 10 किलोमीटर साउथ में है। इसके बाद कॉन्फ्लिक्ट का एक और रीजन है Tawang district, Namkachu river valley in Tawang. ये तवांग से लगभग 60 किलोमीटर है और यहाँ से ही 1962 का वॉर भी स्टार्ट हुआ। इस टेरिटरी को चाइना अपना इंटेग्रल पार्ट बताता है। सुमदरोंग छू वैली भी तवांग में है, जो नमकाचू के ईस्ट में लोकेटेड क्याफो और तिब्बत के कोना काउंटी के बीच में है। इसे चाइनीज मिलिट्री ने 1986 के कॉन्फ्लिक्ट में ऑक्यूपाई कर लिया था। इसके रिटेलिएशन में इंडिया ने यांगस्ते ऑफ तवांग को ऑक्यूपाई कर लिया, जिसको लेकर डिस्प्यूट्स होते रहे हैं।
मिडिल सेक्टर, ये लद्दाख में डेमचौक से लेकर नेपाल बॉर्डर तक 545 किलोमीटर का एरिया है और लीस्ट कंट्रोवर्शियल है। यहाँ का ओनली मेजर डिसएग्रीमेंट है बाराहोटी प्लेन्स, जो उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में एक ग्रेजिंग ग्राउंड है। यहाँ का डिस्प्यूट ट्रूप्स के एग्जैक्ट पोजीशन को लेकर है। चाइनीज इंसर्शंस की खबरें भी यहाँ आती रहती हैं। वेस्टर्न सेक्टर, जो कि north west of Karakoram pass से लेकर डेमचौक तक है और यही कॉन्फ्लिक्ट का मेजर एरिया है। यह एग्रीमेंट्स का सोर्स भी ज़ो के लेटर्स हैं जो उन्होंने पीएम नेहरू को लिखे थे। अक्साई चिन यहाँ की बिगेस्ट डिस्प्यूटेड टेरिटरी है जो 38,000 स्क्वायर किलोमीटर में फैला है। इंडिया के ऑफिशियल मैप में ये लद्दाख में है, लेकिन चाइना इसे 1950s से अपनी टेरिटरी बताता रहा है। 1950s में चाइना ने यहाँ वेस्टर्न हाईवे बिल्ड किया जो शिनजियांग को तिब्बत से कनेक्ट करता और यह अक्साई चिन से भी पास होने वाला था। इंडिया ने उस वक्त ही इसको क्रिटिसाइज किया था, लेकिन 1962 वॉर के बाद चाइना ने इसे ऑक्यूपाई कर लिया और आज अक्साई चिन चाइना के Hotan county of Xinjiang province के अंडर एडमिनिस्टर्ड है। डेमचौक, अगला एरिया ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है डेमचौक, जो लेह में एक मिलिट्री बेस है। डेमचौक फ्रिक्वेंटली कॉन्फ्लिक्ट और फेस ऑफ का एरिया रहा है। नवंबर 2017 में इंडिया और चाइनीज ट्रूप्स के बीच यहाँ इरिगेशन कैनाल के कंस्ट्रक्शन को लेकर क्लैश हुआ था। ऐसा ही एक क्लैश 2014 में भी देखा गया था। गलवान वैली, जून 15, 2020 को इंडिया चाइना का one of the most violent conflict हुआ, जिसमें 20 इंडियन सोल्जर्स शहीद हो गए थे। ये था गलवान वैली, जो 1962 के बाद से लार्जली पीसफुल था। द हिंदू की एक रिपोर्ट के हिसाब से गलवान वैली डेमचौक के नॉर्थ में है और ये वेस्ट में लद्दाख और ईस्ट में अक्साई चिन्ह के बीच स्ट्रैटेजिकली लोकेटेड है। इसके अलावा इस वैली का ईस्टर्न पार्ट चाइना के वाइटल शिनजियांग तिब्बत रोड के काफ़ी नज़दीक है। MIT के प्रोफेसर एम टेलर फ्रेवल के हिसाब से चाइना हमेशा से गलवान वैली को अपने मैप्स और टेरिटरी में दिखाता रहा है, लेकिन LAC conventionally इस वैली के ईस्टर्न साइड में लोकेटेड है, जहां इंडिया और चाइना दोनों पेट्रोलिंग करते हैं। इस क्लैश के बाद चाइना अब असर्टिवली इस चाइना को अपनी टेरिटरी के साथ LAC के अंदर भी बताने लगा है, जो एक्चुअली में बेसलेस है। दोस्तों, इंडिया ने 1959 और 1962 के LAC को रिजेक्ट किया है और कहा है कि चाइनीज डेफिनेशन ऑफ LAC एक डिसकनेक्टेड सीरीज ऑफ पॉइंट्स है जिसे कई तरीकों से एक लाइन में जोड़ सकते हैं। फॉर्मर NSA Shivshankar Menon के हिसाब से इसी वेगनेस का फायदा उठाकर चाइना ने समय समय में एग्रेशन दिखाया है। इंडिया LAC को सिनो इंडो वॉर के पहले ही एक्चुअल पोजीशन के बेसिस पर ड्रॉ करने की बात करता है और कहता है कि LAC एक प्रॉपर लाइन होनी चाहिए, ना कि वेग पॉइंट्स जिनको मैप पे रखा गया है। इस पूरे डिस्प्यूट में सबसे ज़्यादा कंटेंशियस एरिया वेस्टर्न सेक्टर ही है और इसका कारण जियो स्ट्रैटेजिक और हिस्टोरिकल दोनों हैं।
अक्साई चिन एक स्ट्रैटेजिक लोकेशन है जो वॉरफेयर के हिसाब से बेनिफिशियल है because of its 1700 feet high elevation. ये रीजन चाइना को एक पॉसिबल वॉरफेयर में पावरफुल पोजीशन देता है। इसके अलावा ये चाइना पाकिस्तान नेक्सस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सियाचिन ग्लेशियर नाम का स्ट्रैटेजिक आउटपोस्ट अक्साई चिन और पीओके के जंक्शन में है। यही वजह है कि चाइना यहाँ अपने असर्शंस काफ़ी एक्टिवली शो करता है, अनलाइक इन मिडल और ईस्टर्न सेक्टर। अक्साई चिन की कॉम्प्लेक्सिटी का रीजन हिस्टोरिकल भी है। अनलाइक ईस्टर्न सेक्टर जहां एटलीस्ट मैकमोहन लाइन तो बनी, अक्साई चिन को लेकर ऐसा कोई फॉर्मल एग्रीमेंट नहीं हो पाया। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के हिसाब से 19th century में अक्साई चिन ब्रिटिश एम्पायर में था, लेकिन ब्रिटिश इंडिया में नहीं। वो princely state Jammu and Kashmir में था। 1865 में जॉनसन लाइन को प्रपोज किया, जिसने अक्साई चिन को इंडिया में लाया और ये लाइन जम्मू एंड कश्मीर के राजा ने एक्सेप्ट भी की, लेकिन ये प्रपोजल चाइना के सामने नहीं रखा गया। फिर 1895 में मैककार्टनी और मैकडोनाल्ड लाइन प्रपोज की गई, जो रफली आज के LAC से मैच करती है और इसमें अक्साई चिन चाइनीज साइड में चला गया। केवल यही प्रपोजल चाइना के सामने रखा गया, लेकिन वहां से कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। इसलिए 1947 तक यहाँ की बाउंड्री अनडिमार्केटेड रही, लेकिन इंडिया ने 1865 की जॉनसन लाइन को फॉलो किया। 1954 में नेहरू ने डेफिनेट बाउंड्रीज को मैप में दिखाने का ऑर्डर दिया। इसी दौरान 1950s में कम्युनिस्ट चाइना ने वेस्टर्न रोड बिल्ड करना स्टार्ट किया, जो अक्साई चिन्ह के पास होने वाला था। इंडिया को इसका पता 1957 में चला because of geographical difficulty and poor accessibility. 1958 में चाइनाज ने कई मैप्स में इस रोड को कंफर्म किया, जिसके खिलाफ इंडिया ने आवाज़ उठाई, लेकिन चाइना ने कहा कि वो सिर्फ मैककार्टनी और मैकडोनाल्ड लाइन को मानता है, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने उसी को चाइना के सामने प्रपोज किया था। चाइना ने जॉनसन लाइन को रिजेक्ट कर दिया, जिसमें अक्साई चिन इंडिया में आता था। नोटेड स्कॉलर एजी नूरानी के हिसाब से 1954 के पहले इंडियन गवर्नमेंट के ऑफिशियल मैप्स वेस्टर्न बाउंड्री पर क्लियर नहीं थे, इसलिए 1954 में नेहरू ने इनमें क्लैरिटी लाकर उन्हें सारे एम्बेसीज में भेजने का ऑर्डर दिया। आज हम ऑफिशियली इन्हीं मैप्स को यूज़ करते हैं और यही मैप 1962 सिनो इंडियन वॉर का एक कारण भी बना। 20 अक्टूबर 1962 को स्टार्ट हुए सिनो इंडियन वॉर में चाइनीज़ ने अनप्रिपेयर्ड इंडियन फोर्सेस को ईस्टर्न सेक्टर में पुश कर दिया और लद्दाख में स्ट्रैटेजिक पॉइंट्स को ऑक्यूपाई कर लिया। इसके बाद चाइना ने 21 नवंबर को यूनिलेटरल सीज फायर अनाउंस कर खुद को LAC से 20 किलोमीटर पीछे विड्रॉ कर लिया।
ज़ो एनलाई के LAC को नेहरू ने एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन 1976 में बने चाइना स्टडी ग्रुप के बाद से बढ़ते कॉन्फ्लिक्ट्स को रोकने के लिए 1993 में agreement to maintain peace and tranquillity के तहत LAC को लीगली रिकॉग्नाइज किया गया। यह एग्रीमेंट सुमदोरोंग छू स्टैंड ऑफ के बैकड्रॉप में हुआ, लेकिन इसमें भी ये क्लैरिटी नहीं थी कि LAC किस रेफरेंस पॉइंट से वैलिड होगा, 1959 या फिर 1993 की पोजीशन से। फिर 1996 के एग्रीमेंट में मैप्स एक्सचेंज की बात की गई ताकि LAC के across military alignments clearly established हो। ये मैप्स 2001 में सिक्किम में एक्सचेंज हुए, लेकिन वेस्टर्न सेक्टर में ऐसा कोई मैप शेयर नहीं हुआ और LAC को लेकर क्लैरिफिकेशन के एफर्ट्स 2002 के बाद ऑलमोस्ट बंद हो गए। इस कंफ्यूजन के चलते ही 2013 में दौलत बेग ओल्डी इंसिडेंट हुआ, जिसे हम दिप्सांग स्टैंड ऑफ के नाम से भी जानते हैं, जिसके बाद अक्टूबर 2013 में इंडिया और चाइना ने एक border defence cooperation agreement sign किया ताकि LAC के अराउंड पेट्रोलिंग से कोई आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट ना हो। 2015 में पीएम मोदी की चाइना विजिट के दौरान LAC को क्लैरिफाई करने का प्रपोजल रखा गया, लेकिन चाइनीज साइड ने इसे रिजेक्ट कर दिया। 30 जुलाई 2020 को चाइनीज एम्बेसडर ने कहा कि चाइना LAC को क्लैरिफाई करने के सपोर्ट में इसलिए नहीं है क्योंकि ये सिचुएशन को और ख़राब कर सकता है। इंडियन एक्सपर्ट्स कहते हैं कि चाइना का ये पोजीशन उसे इंडिया के अगेंस्ट एग्रेशंस दिखाकर अपनी बार्गेनिंग पावर को स्ट्रॉन्ग रखने में हेल्प करता है और इसलिए वो शायद कभी भी इन्हें रिजॉल्व नहीं करेगा। खैर, हम इस वीडियो को इस उम्मीद पर ख़त्म कर सकते हैं कि फ्यूचर में इंडिया और चाइना इस डिस्प्यूट को एमिकेबली रिजॉल्व करेंगे ताकि वर्ल्ड पीस मेंटेन हो सके और दुनिया एक प्रोग्रेसिव सोसाइटी की तरफ मूव कर सके। इंडिया और चाइना के बीच इंक्रीजिंग कॉन्फ्लिक्ट पूरी दुनिया के लिए हानिकारक हो सकता है क्योंकि ये दोनों ही न्यूक्लियर पावर्स हैं और इनके बीच कोई भी full scale war world war 3 को भी जन्म दे सकता है, स्पेशली इन करंट सिचुएशन जहां क्वाड जैसे पॉसिबल अलायंस जन्म ले रहे हैं। दोस्तों, इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट को लेके आपका क्या ओपिनियन है और इस डिस्प्यूट में जो भी जियोग्राफिकल लोकेशंस थी इस वीडियो को देखने के बाद वो आपको क्लियर हुई या नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ प्लीज़ शेयर करिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।